सूपर टिस्टी एकदम डिलीशियस सोया बीन की बड़ी की रिष्पिले के आई हूँ जिसको बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने बताया है हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है कीर्थी और कुकफेर.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं तो आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान सी रिष्पिले के आई हूँ तो स्टार्ट करते हैं कर दिया है एक बस नीया है एक देंर समय प्रेंग प्रेंद कर दिया है है तो हम इसी में डाल के ढख देंगे तब तक हम दूसरी त्यारी कर लेते हैं मैंने यहां पे पैन लिया है, दो चमच के करीब धनिया लिया है एक चमच के करीब जीरा लिया है, मिर्च ले लेंगे सूखी दो मैंने तेज पत्ता लिया है आदा चमच के करीब मैंने सौफ लिया है एक मैंने बड़ी लाची दो छोटी लाची लिया है दो लॉंग लिया है एक दाल चीनी का टुकड़ा लिया है पांच से छे मैंने यहां पे काली मिर्च लिया है और इसको चला देंगे ताकि जले ना एक चमच के करीब मैंने कस्तूरी मेथी लिए सब को अच्छी तरह रोश्ट कर देंगे जादा नहीं बुनना है फिर आप ये देखिए मैंने इसको तेन चे चार गंटे डाल को भीगो लिया है तो ये एक कटोरी के करीब मैंने डाल लिया है ये देखिए अच्छे से भीग चुकी है तो मैंने याँ पे एक कुकर लिया है और इस डाल को हम इसी कुकर में ट्रांसफर कर लेंगे तो मैंने सारी डाल इसी में ट्रांसफर कर ली है मैंने अच्छे से दोके लिए यर इसमें जो थोड़ा सा पानी बचचा है इसको हमाला गी रख देंगे और अलग से इसमें न्यॉटा थेलब्य कारीप पानी अट कर देंगे वे इसमें मनें हल्दी एट किया है चुल कर लिए अच्छी पख कर देंगे गैस का flame on कर देंगे और धीमी आज में आप इसको दो सीटी तक पका लीजिए और इधर हमारा जो मसाला ये भी ठंडा हो गया अच्छी तरह से तो हम मिकसर जार में अट करेंगे और इसका जाधbon महीन पाउडर नहीं बनाना है बस हमें दर्दरा ही इसका पाउडर बनाके तयार करना है इधर ये डाल बड़ लएए तो हम बंद कर देंगे इसका flame off कर देंगे और मैंने एक कड़ा ही ली है उसमें मैंने थोड़ा सजादर तेल डाला है मतलब कि इसमें मैंने चार से पांच टेवल स्पून के करीब तेल डाला है यह मैंने आलू को कट कर लिया है नॉर्मल जैसे आलू काटते हैं और इसी तेल में आड़ कर दिया तेल गरम हो जाने के बाद और इसको अब हम इसी में पकने देंगे ये देखे बड़ी भी हमारी फूल चुकी है तो हम इसका पानी हमें स्क्यूज करना है क्योंकि ये बहुत गरम है तो हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि हाथ जले नहीं तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल रही हूँ क्योंकि ये गरब है अगर इसका पानी स्क्यूज करेंगे तो हमारा हाथ जल सकता है तो थोड़ा ये ठंडा हो जाएगा इसलिए हमने इसको प्लेट में निकाल लिया है तो सारी बड़ियां को मैंने प्लेट में निकाल लिया है ये थोड़ा ठंडा भी हो चुका है तो इसका पानी आपको ऐसे हाथों में लेते हुए दोनों हाथों में ऐसे दवाते हुए आराम से निकाल ला है ताकि बड़ियां तूटे भी ना आराम से निकल भी जाए बहुत ह आसानी रिस्पी है पर बहुत टेस्टी है मैंने सारा पानी निकाल के तयार कर लिया है और इधर हमारे आलू भी पक गए हैं ये देखिए इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और ये बहुत ही हिल्दी भी है बच्चों के लिए भी और बड़ों के आपको और ये बड़ी जो हमने पानी निकाल के ले लिया था इसको भी हम इसी ओयल में एड़ कर देंगे और यहां पर एक बात का ध्यान डखना है कि आपको गैस का फ्लेम हाई करके लगा तर चलाते हुए आप बड़ियों को पकाएंगे तो इसका पानी है वह अच्छी त और बस हमें इस टाइम तक पकाना है कम से कब मैंने 5-6 मिनित तक इसको पकाया है इसके बाद मैंने निकाल लिया है मतलब मैंने रोष्ट किया इसके बाद हम प्याज ले रहे हैं हमें प्याज को बारिक बारिक काटना है तो आप ऐसे ही नॉर्मली ये देखिए मैंने बारि यहां पर मैंने दो मिर्ची, आप तीक आपनी हिसाब से एड कर सकते हैं लहसुन के लिए अब उसी कडायी में हमें तेल एड करना है, एक चमज के करी जीरा मैंने ऐड किया है, मैंने हींग एक पिंची किया और जो लहसुनर मिर्ची काट के ली्ठी वह भी आड कर देंगे, त कर देंगे थोड़े से चलाने के बाद और प्याज को अच्छी गोल्डन सुनहरे रंग आने तक हमें पकाना है ताकि इसका कच्छा पन अच्छे से निकल जाए जब अच्छे से कच्छा पन निकल जाएगा तो हमें टमाटर एड़ करना है तो यहां पर मैंने दो मीडियम करते हुए इसको पकाना है तो बहुत जल्दी यह पक जाता है यह अच्छी तरह गल गया है हमने जो मसाला बनाया है उसी को मैंने यहां पर डेड़ चमच यूज किया बहुत ही कम मसालों के साथ मैं बहुत ही टेस्टी सबजी बनाई हूं तो यह देखिए जो दाल का पानी इसको भी इसी में एड़ कर देंगे ना तो ज्यादा तेल है ना तो ज्यादा मसाला है पर बहुत ही टेस्टी बनेगी और बस यह अच्छी तरह जब पक जाए तो इसमें आपको जो हमने अपना यह आलू और सोय इनकी बड़ी ली थी इसको भी आड़ करके पांस इनेट के थोड़ा से यह मसाला अब्जॉर्ब कर लेगी इसके बाद हमें क्या करना है थोड़ा से चलाना है और जो हमने डाल को उबाल के ली थी इसको भी इसी में आड़ कर देना है और यह मैंने डाल आड़ कर दी है थोड़ा से एक बाई स्टर कर देंगे अच्छी तरह से उसके यह देखिë कितनी अच्छी लग रही है बस 5 मिनिट के लिए ढख देंगे थोड़ा सा उबाल आने देंगे तो यह देखिए उबाल आ चुका है और कितनी बढ़ियां लग रही है खाने महीं बहुत टेस्टि यहां पर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला पाउड़ा लिया है और मै मैं कटा हुआ धनिया ले रही हूं इससे मुझे बहुत अच्छी सब्जी लगती धनिया डालने के बाद और टेस्ट करके बताती हूं बहुत ही लाजवाब सब्जी बेनेगी थैंकिंग